Hello friends, welcome to my channel RS English World. मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो है पार्ट टू और इस वीडियो में मैं आज आप सभी के लिए active and passive voice tense wise कराने जा रहा हूं। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग वीडियो को अंत तक देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पिछले वीडियो में मैंने पार्ट वन में आप सभी को एग्जाम्पल दिया था और एक होमवर्क के रूप में एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी आप लोग के लिए, लेकिन आप लोग कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दिए। तो उम्मीद करते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी लोग रिस्पॉन्स देंगे। तो चलिए, ये पिछले वीडियो के जो एग्जाम्पल थे आज मैं उस रिके के ऊपर डिस्कस करता हूँ। फर्स्ट एग्जाम्पल है she cooks the food, the food is cooked by her. Second is I punish them, they are punished by me. Third is he plays cricket, cricket is played by cricket is played by him. Fourth is you are going to market, market is being gone by you. Fifth one, we cooks the food, the food is cooked by us. Okay, next है six, they are play hockey, hockey is being played by them. Rehan is singing a song, a song is being sung by Rehan. I am teaching them, they are being taught by me. और आप इस चार्ट को देख सकते हैं, ये एक फ्रेम है एक्टिव से पैसिव बनाने का। ओके, बहुत ही सिंपल है। और सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाया है और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाया है। ठीक है, नेक्स्ट है आज का जो मेरा टॉपिक है प्रेजेंट Indefinite Tense का Active voice से Passive voice बनाने में क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं। ठीक है, और इस चार ऐसे वे हैं, यानी ये चार ऐसे रास्ते हैं जिस पे हम लोग प्रतिदिन अपने जीवन में यूज करते हैं, लगातार बोलते हैं। यानी हम लोग, आ, सिंपल में भी बोलते हैं और निगेटिविटी में बोलते हैं और इंट्रोगेटिव में भी बोलते हैं और इंट्रोगेटिव निगेटिव में भी बोलते हैं। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। तो ये एक रास्ते हैं जिसमें हम पूरे टेंस को यूज करते हैं लगातार बोलते वक्त। तो चलिए आज अफर्मेटिव सेंटेंस के लिए हम बात करते हैं कि अफर्मेटिव सेंटेंस में कैसे हम यूज करते हैं। ठीक है, तो रूल्स है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ यदि एस और एस लगता है तो हमें बिना कोई सोचे चेंज करना होगा इज एम आर सब्जेक्ट के अनुसार प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल आप ये इस चार्ट को देख सकते हैं। इस कलर कोड के ऊपर ध्यान दीजिएगा मेरे दोस्तों, इस कलर कोड पे ध्यान देंगे तो आपको एक सहजता से सिंपल वे में आपको समझ में आ जाएंगे। ये जो सब्जेक्ट है इन्हें ऑब्जेक्ट कर दिया गया है और इस ऑब्जेक्ट को यहाँ सब सब्जेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। और इसे क्रॉस वाइज, यानी जो आप मैथमेटिक्स में मल्टीप्लिकेशन देखते हैं, इस क्रॉस वाइज का आप माइंडसेट रखिए। ओके, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट। ओके, और यहाँ पर आपके हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के हिसाब से, यानी सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होंगे, जैसे इज एम आर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और आपके मेन वर्ब यानी मुख्य क्रिया में थर्ड फॉर्म यूज होंगे और बाई का यूज होता है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गए। नेक्स्ट है निगेटिव सेंटेंस के लिए। तो निगेटिव सेंटेंस में सेम वैसे ही है, सिर्फ नॉट लगे हैं, डू या does plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म, और Passive voice में चेंज करते वक्त इज एम आर सब्जेक्ट के अनुसार प्लस नॉट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। ओके, एग्जाम्पल देखिए, she does not cook the food, वह खाना नहीं पकाती है। The food is not cooked by her, खाना उसके द्वारा नहीं पकाया जाता है। कहने का अर्थ ये है कि यहाँ पर आपके जो ऑब्जेक्ट हैं, इस ऑब्जेक्ट को Passive voice करते समय उसी ऑब्जेक्ट को एक सब्जेक्ट के रूप में हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। आई बात समझ में? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वही ऑब्जेक्ट है जो हमारा Active voice में ऑब्जेक्ट का रोल कर रहा था, यानी एक ऑब्जेक्ट की भूमिका थी, लेकिन इसमें Passive voice में सब्जेक्ट का काम कर रहा है, ठीक है। तो the food is not cooked by her, okay, तो खाना उसके द्वारा नहीं पकाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव सेंटेंस के लिए डू या does plus not plus verb की first form. Is am are change करते वक्त आप इज एम आर सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, does she cook the food, क्या वह भोजन पकाती है? तो Passive voice में है is the food cooked by her, क्या भोजन उसके द्वारा पकाई जाती है, ठीक है। मैंने पकाया जाता लिखा है, लेकिन आप बोल सकते हैं क्या भोजन उसके द्वारा पकाई जाती है, ठीक है। तो आप कलर पे ध्यान दीजिएगा, आप लगातार इस पर थोड़ा फोकस डाल देंगे, एक या दो स्लाइड देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ऐसा क्यों किया गया, देखिए ऑटोमेटिक। ओके, नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंस, कहने का अर्थ है कि जो मैं प्रश्नवाचक यानी जो मैं क्वेश्चन करता हूँ तो उसमें भी हम निगेटिव लगाते हैं। कहते हैं ना, आ, क्या वह वहाँ नहीं जाता है, क्या वह आ, क्या वह उससे नहीं बोलना चाहता है, ठीक है। तो इसी तरह से तुम क्यों नहीं जाते हो, तुम क्यों क्रिकेट नहीं खेलते हो, ठीक है। तो यानी आपके इंट्रोगेटिव में भी निगेटिव आते हैं, ठीक है। तो रूल्स है डू या does plus subject plus not plus verb के फर्स्ट फॉर्म। और Passive voice में चेंज करते वक्त आप ध्यान देंगे इज एम आर सब्जेक्ट के अनुसार plus subject plus not plus verb की थर्ड फॉर्म। एग्जाम्पल है, क्या वह भोजन नहीं पकाती है, does she not cook the food. Passive voice है, क्या भोजन उसके द्वारा नहीं पकाया जाता है, तो is the food not cooked by her. Okay, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहे हैं, तो प्लीज़ कमेंट करिए। नेक्स्ट है ये आ, चार्ट है Active Passive voice. उम्मीद करते हैं आपको पूरे इस चार्ट के रूल्स समझ में आ जाएंगे। आप फर्स्ट वीडियो मेरा देखिएगा, मैंने उसमें भी बताया है। और इस चार्ट को रूल्स करिए, अपने ऊपर फॉलो करिए, फ्रेम करिए, आपको समझ में आ जाएंगे। कमेंट करिएगा। Okay, thanks for watching my video, thanks all of you. दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और जो भी मेरे व्यूअर पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ मैं उनसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप तक मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद।